हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में करेंगे पाठ 23 सत्यवद। एक सौ कौरव कुमार तथा पाँच पांडव कुमार शिक्षा प्राप्त करने के लिए जब अपने गुरुजी के पास गए तो गुरुजी ने पहले दिन उन्हें एक पाठ पढ़ाया, सत्यम वद, अर्थात सच बोलो। गुरु ने अपने शिष्यों को कहा, इस पाठ को सभी याद करो, मैं तुम सबसे कल यह पाठ सुनूँगा। अगले दिन सभी शिष्य गुरुजी के पास पाठशाला पहुँच गए। गुरुजी ने सभी से पाठ सुनाने को कहा तो सभी सौ कौरवों तथा चार पांडव ने गुरुजी द्वारा पढ़ाया पाठ सत्यम वद अर्थात सच बोलो सुना दिया, किंतु युधिष्ठिर ने पाठ नहीं सुनाया और चुपचाप बैठा रहा। गुरुजी ने कहा, सभी शिष्यों ने पाठ सुना दिया, फिर तुम चुपचाप क्यों हो? तुम भी पाठ सुनाओ। वह बोला, गुरुजी मुझे पाठ याद नहीं हुआ। कोई बात नहीं, तुम पाठ कल सुना देना, गुरुजी ने कहा। कक्षा में बैठे बाकी शिष्य अर्थात चारों पांडव और सौ कौरव बड़े हैरान थे कि इतना आसान सा पाठ युधिष्ठिर को याद नहीं हुआ तो वह आगे क्या पढ़ेगा। अगले दिन कक्षा में आते ही गुरुजी ने युधिष्ठिर को पाठ सुनाने को कहा तो उसने कहा, गुरुजी मुझे अभी पाठ याद नहीं हुआ। उसके इतना कहने की देर थी कि कक्षा में बैठे सभी शिष्य हंसने लगे और युधिष्ठिर का मजाक उड़ाने लगे। गुरुजी ने कहा, अच्छा कल याद करके सुना देना। किंतु जब अगले दिन भी उसे पाठ याद नहीं हुआ तो गुरुजी ने कहा कि जब तुम्हें पाठ याद हो जाए तभी तुम कक्षा में आना। इस तरह काफ़ी दिन बीत गए और युधिष्ठिर कई दिन बाद जब कक्षा में गया तो सभी हंसने लगे। गुरुजी ने सबको शांत किया और युधिष्ठिर ने विश्वास के साथ कहा, जी गुरुजी, मुझे पाठ याद हो गया है। अच्छा तो सुनाओ, गुरुजी ने कहा। युधिष्ठिर ने पाठ सुनाया, सत्यम वद अर्थात सच बोलो। गुरुजी कहने लगे, बेटा यह पाठ तो इतना सरल था, परंतु तुम्हें याद करने में इतना दिन क्यों लगा? उसने कहा, गुरुजी यह पाठ बोलने और रटने में तो बहुत सरल है, किंतु मेरे मुँह से कभी-कभी झूठ निकल जाता था, फिर मैं आपको कैसे कह देता कि मुझे पाठ याद हो गया है। आज मैंने मन से सच बोलने का प्रण लिया है, मैं जीवन भर सच बोलूँगा। गुरुजी ने युधिष्ठिर को गले से लगा लिया और कहने लगा, बेटा सचमुच सच बोलने का पाठ सारी कक्षा में से तुमने ही सबसे अच्छी तरह याद किया है। तो बच्चों आपने देखा कि इस पाठ में कौरव और पांडव दोनों भाई थे। पांडव पांच भाई थे और कौरव सौ भाई थे। तो वह गुरु जी के कुटिया में गए शिक्षा ग्रहण करने। तो पहले ही दिन गुरु जी ने उन्हें पाठ पढ़ाया, सत्य बोलो। सब बच्चे तो याद करके आ गए अगले दिन, पर युधिष्ठिर ये याद नहीं कर पाया।
तो फिर गुरुजी ने उसे कहा कि ठीक है, दूसरे दिन करके आना, नेक्स्ट डे करके आना। तो अगले दिन भी युधिष्ठिर ने यही जवाब दिया कि मुझे नहीं आता। अगले दिन सारे बच्चे हंस पड़े युधिष्ठिर के ऊपर कि इसे इतना सा सरल पाठ नहीं याद हो रहा। फिर तीसरे दिन ने युधिष्ठिर ने फिर यही जवाब दिया कि भाई मुझे तो नहीं यही याद हुआ पाठ। फिर गुरुजी ने कहा कि ठीक है, तुम उसी दिन अब पाठशाला में आना जब तुम्हें यह पाठ याद हो जाए। युधिष्ठिर कई दिनों तक पाठशाला आया ही नहीं। तो फिर क्या हुआ? फिर कई दिनों बाद युधिष्ठिर पाठशाला आया। तब गुरुजी को उसने पाठ सुनाया। जब गुरुजी को उसने पाठ सुनाया तो गुरुजी ने पूछा कि क्यों भाई, तुम्हें इतना सरल सा पाठ इतने दिन क्यों लग गए याद करने में? तब युधिष्ठिर ने बड़ी ही बुद्धि के संग जवाब दिया कि ये पाठ रटने और याद करने में तो बहुत कम समय लगता है, लेकिन इस पाठ को सच में असल ज़िंदगी में उतारने में, यानी कि सत्य बोलने में टाइम लगता है। तो मैं जब भी भी इस पाठ को पढ़कर सच बोलने की कोशिश करता था, कोई ना कोई झूठ बोल जाता था। इसीलिए आज से मैंने बिल्कुल सच बोलने का प्रण लिया है तथा आज ही मुझे लग रहा है कि ये पाठ मुझे याद हो गया है। तो गुरुदेव तो बहुत खुश हो गए युधिष्ठिर को और उन्हें गले लगा लिया। तो बच्चों, हमें इस पाठ से यही प्रेरणा मिलती है कि हमें सच बोलना चाहिए और युधिष्ठिर भी इतिहास में सबसे सत्यवादी पुरुष के हिसाब से ही फेमस हुए हैं और युधिष्ठिर कभी भी अपने जीवन में झूठ नहीं बोले। तो आइए अब हम करें इस पाठ का पाठ अभ्यास। तो सबसे पहले हम करेंगे शब्दार्थ। शिष्य, चेला, अनुयायी यानी कि स्टूडेंट, मजाक उड़ाना, हंसी उड़ाना। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। क्वेश्चन नंबर वन, गुरुजी ने शिष्यों को पहले दिन कौन सा पाठ पढ़ाया? उत्तर, गुरुजी ने शिष्यों को पहले दिन सत्यवद अर्थात सच बोलो का पाठ पढ़ाया। क्वेश्चन नंबर टू, गुरुजी द्वारा पढ़ाए गए पाठ को किसने नहीं सुनाया और क्यों? उत्तर, गुरुजी द्वारा पढ़ाए गए पाठ को युधिष्ठिर ने नहीं सुनाया क्योंकि उसे पाठ याद नहीं हुआ था। क्वेश्चन नंबर थ्री, कक्षा में बैठे सभी शिष्य युधिष्ठिर का मजाक क्यों उड़ाते थे? उत्तर, कक्षा में बैठे सभी शिष्य युधिष्ठिर का मजाक इसलिए उड़ाते थे क्योंकि युधिष्ठिर से एक सरल सा पाठ भी याद नहीं हो रहा था। क्वेश्चन नंबर फोर, युधिष्ठिर को गुरु द्वारा पढ़ाए गए पाठ को याद करने में ज़्यादा दिन क्यों लगे? उत्तर, युधिष्ठिर जब भी गुरुजी द्वारा पढ़ा दिए गए पाठ को याद करके सच बोलने की कोशिश करता था तो कहीं ना कहीं कुछ झूठ बोल जाता, इसलिए उसे लगता था कि उसे अभी बात अच्छी तरह याद उसे अभी पाठ अच्छी तरह याद नहीं हुआ है तथा उसे पाठ याद करने में ज़्यादा दिन लग गए। क्वेश्चन नंबर फाइव, गुरुजी ने युधिष्ठिर को गले क्यों लगाया? उत्तर, पाठ के प्रति युधिष्ठिर की सच्ची निष्ठा और लगन देखकर गुरुजी ने प्रश्न होकर उसे गल, प्रसन्न होकर होकर उसे गले से लगाया। सही शब्दों पर गोला लगाओ। पहले में कौरव कौरव, क को बड़ा ओ लगेगा, इसीलिए ये वाला कौरव दूसरा वाला कौरव सही है। गुरु में छोटा उ, शिष्य पहला वाला शिष्य सही है। हैरान, ह को बड़ा ए, आसान, आ, इसीलिए ये वाला शब्द सही है। उसके बाद हंसने हंसने, चंद्र बिंदु की मात्रा लगेगी हंसने शब्द में, इसलिए पहला वाला सही है। इसमें दूसरा वाला युधिष्ठिर सही है। इसमें दूसरा वाला परंतु सही है। अब हम करेंगे समान अर्थ वाले शब्द जोड़ो, यानी कि वर्ड मीनिंग्स। सबसे पहला सौ, शत, गुरु, गुरु का अध्यापक, वद यानी कि बोलना, शिष्य चेला, बाकी शेष, कक्षा श्रेणी यानी कि क्लास, पाठशाला विद्यालय स्कूल, दिन दिवस डेट, सरल आसान इजी, झूठ यानी कि मिथ्या लाई। अब हम करेंगे संयुक्त अक्षरों से बने शब्द पाठ में से चुनकर लिखो। तो क, आधा क और श मिलके बना कषाय, उससे हमने एक शब्द लिखा कक्षा। आधा द और व मिलके बना दव, तो इधर हमने लिखा विद्वान। आधा क और य क्य क्या, आधा प और र प्र प्रबल। इस जाल में पांच पांडवों के नाम छिपे हैं, उन्हें ढूंढो, उन पर गोला लगाओ और उनके नाम लिखो। तो ये रहे सबसे पहला पांडव युधिष्ठिर, दूसरा अर्जुन, तीसरा भीम, चौथा नकुल और पांचवा सहदेव। तो ये रहे पांच पांडव और यहाँ पे लिखे हुए हैं उनके नाम। तो आप लोग ये अपनी पुस्तक में ज़रूर लिख लीजिएगा और ये पाठ आपका यहीं ख़त्म होता है। Thank you very much everyone.